हलो गैज वेलकम टू न्यू व्लॉग तोड़े और देखे भाई सब सर्दें आ गई हैं मुदल हमारे लिए तो सर्दें हो जाती है जैसे यह पर ऑटम आचुका है जैकेट वगरे निकल लिए और लग के लिए आज बहुत अच्छी दूप निकले तो सोचा क्यों आज बाहर को सब्सक्राइब एजुकेशन 이제 का सबसुफंदation कैसा है अपने इंडिया में कैसा रहता है यहां फें जो जो सकूलिंग ऑर बिल्कुल जीरो से स्टार्ट करके और कैसे का स्टार्ट होती तो यहां पर स्टार्ट होती है एजुकेशन जब आप मिनिममम अपने बच्चे को स्कूल बेश सकते हो स्कूल मतलब प्री स्कूल बेशिकल अगर आपका बच्चा धाई साल का है तो धाई साल से चार साल तक एक अलग स्कूल होता है जिसको कि अपने इंडिया में जैसे प्ल स्कूल में गए तो आप थोड़ा कुछ वहां पर कुछ पढ़ाते नहीं है बस यहीं मानके चलो वो सिर्फ कहलने के लिए यह जाएगा आपका बच्चा वहां पर खेलेगा थोड़ा सा और वापस आ जाएगा चार साल के बाद यहां से जो फॉर्मल एजुकेशन वो स्टा स्कूल यहां से स्टाट होता है एट दा एज ओफ फोर यह अगर चार साल से छोटा है तो आफकोर्स तो भेजी नहीं सकते हैं चार से लेके आप बारा साल तक आप बेसे स्कूल में रहते हो और यहां पर जो केटेगरी कही जाती है वह कहा जाता है जैसे अपने इंडिया मे इसको गुरुप basically यानि आप class 1 नहीं बोलते क्लास 2 नहीं बोलते यहां पर वुदियो गुरूप 123 गुरुप 1 और तुन में जाते हैं आपको यह निहीं बोलते हैं कि आपको अब principlesMe यहां पर बोलते हैं कि ठीक है आपको ग्रुप वन और टू में जाओ वहां पर थोड़ा खेलो थोड़ा यूजटू हो जाओ जैसे कि यूजटू हो जाओ एक दो साल एक दो साल में यहां पर एजूटिशन स्टार्ट होती है डैट इंक्लूड तो आपका रीडिंग हो गया उसके बाद आपका राइटिंग हो गया और जैसे जैसे इसका ग्रुप लेवल बढ़ता जाता है तो उसमें ऐसे और सारे एलिमेंट एड होते जाते हैं आपका ग्रमर हो जाता है आपका मैंत्मेटिक्स एड हो जाता है और बाकी सारी चीजे भी जिले-जिले करके एड हो तो देखिए आप बात करते हैं कि आपका group 8 हो गया है लेकिन एक बात मैं आपको और यहां में बताना चाहूँगा कि जैसे अपनी जब streams जब change होती है तो यानि अप कैसे decide करते हो कि कौन से kind of education will be pursued after group 8 तो basically यहां पे एक होता है exam basically यानि जब आपका basic school खतम होने वाला होता है during the last year यहां पे एक exam होता है जिसको सीटो टेस्ट कहते है या फिर इसका एक नया और नाम भी है वो अभी recently उन्होंने चेंज गया 23 24 सो मैं आप आपको screen पे दिखा दूँगा तो भाई सब वो एक exam होता है और plus में कहा है कि जो आपकी teacher है उसकी recommendation होती है कि भाई अब यह बच् वाला हूं तो लेकिन यह decide कौन करता है यह decide करता है वो test का result और उसके अलावा जो क्या है basically आपका जो teacher है तो चलिए बात करते हैं basis school के बाद की तो basis school के बाद है उसको यहाँ पे कहते है high school basically so high school can be of different types it is very different from Indian education system तो आप ज़र आप ध्यान से सुनिए तो जैसे ही अब आपका basis school खतम हुआ तो उसके बाद आपके पास जो number एक option होती है number एक option होती है VWO VWO होता है basically kind of आपका more theory based exam से या फिर more theory based आपका जो education pattern है और यह मतलब कहा जाते है कि सबसे difficult kind of education है in entire high school education system और जिसका duration है भाई साब छे साल यानि 6 साल तक आप VWO की पढ़ाई करते हो उसमें भी फिर अंदर अंदर level होते हैं बट आप roughly मान के चलो कि आप group 8 तक तो basis school में थे उसके बाद आपको 6 साल और लगेंगे VWO करने में VWO will lead to WO, WO kind of आपका जो research based bachelor's degree है और उसके बाद आप जा सकते हो उसी stream में post graduation के लिए basically तो that is the first category VWO में होता है कि आपका अंदर जाके उसमें दो stream होती है एक होता है gymnasium यानि जिसमें आपको Latin और Greek वगरा लेनी पड़ती है और एक और उसके category I think Athenisium something like that मैं आप भी आपको screen पे दिखा दूँगा तो उसके अंदर दो categories बहुत कम difference है I think दोनों में शायद Latin और Greek का difference है additionally आपको हो लेनी पड़ती है but that is something that that falls under VWO तो अब आते हैं second kind of education है और second kind of stream है जो आपका basic school के बाद है जिसको कहा जाता है हावो तो इसमें basically आपको क्या prepare किये जाता है to go for HBO यानि उसके बाद कि जो education if you are going for the house stream तो आप land करोगे जाके अगले stream में that would be an HBO तो basically applied sciences जो होता है उसके लिए focus होता है और इसका difficulty level है भाई साब 5 और इसका duration is also 5 years यानि आपने basis school किया group 8 खतम किया उसके बाद आपको 5 साल लगेंगे आपको हावो complete करने के लिए तो चलिए बात करते है third kind of stream की basically जो की है VMBO तो VMBO का जो level है या फिर उसका जो difficulty है that is kind of level 4 basically यानि जो third category मैं बता रहा हूँ वो sequentially बता रहा हूँ तो आपको समझने में भी आसान ही हो कि इसका जो category है वो तीसरे level पर आता है और इसके लिए भाई साब जो education है वो लगती है आपको चार साल हो की यानि आप VMBO करोगे that will eventually lead to MBO और VMBO are kind of basically जो courses है न इसमें या फिर जो education कहूँगा जो subjects है that are more based on kind of either theory or either craftmanship तो ये एक mixed kind का है basically अगर आप चाहते हैं कि आप कुछ ऐसी education करें कि जिससे आपको technician का job या फिर कुछ और इसी तरह की craftmanship का job मिल जाए या फिर आपको even और जो दूसरे streams है उनका job मिल जाए तो उसके लिए आप VMBO कर सके हैं तो VMBO में जो kind of courses है वो है basically एक तो MAVO है MAVO और VMBO को इन्होंने चार category में divide किया है तो VMBO की category में जो पहला course है वो आता है basically है VMBO T तो T का मतलब क्या है कि इसमें जो subjects है देरा are more or less theory based basically उसके बाद जो VMBO आता है G तो G basically as it sounds general है तो general क्या है basically theory और practical का combination है उसके बाद आता है VMBO के I think K में जो कहता है वो होता है basically more or less practical based approach तो देखिए हम बात कर रहे थे VMBO, VMBO में जो आपको last मैं टाइप बता रहता है वो है VMBO, B यानि जो basis school है यानि basis education है that's the lowest level within VMBO और वो भी आपको lead करेगा craftsmanship में जो कम skill वाली courses उसके लिए तो यहां में हमने basically I think more or less practical के उपर based approach है जिसका difficulty level और भी कम है rather than VMBO से तो यह option है एक और category है basically वो है special education का यानि children with special needs उसके लिए भी यहां पर education है उसके लिए भी आप वो टाइप का course कर सकते हो एक summary रिपीट करना चाहूँगा तो डाई से चार साल तक आपका play school है चार से बारा साल तक आपका जो basis school है बारा के बाद आपको option है एक 6 साल का है school करने का या फिर आपको 5 साल का या फिर 4 साल का तो basic इससे कम नहीं है तो यह kind of आपका education system है school level का तो यह basically मोटे मोटे तौर पर यह education है जो की schooling से related है मैं आपको college universities में include नहीं कर रहा हूं maybe if you want icon make a video on that as well कि है पर college में education कह सकता है basically आप डबलू करते हो तो आपको क्या पढ़ाया जाता है यानि आप HbO करते हो तो आपको क्या पढ़ाया जाता है या पुछ यहां पे जनरल बाते मैं बताता हूं जो जो की आपको को शायद काफी interesting लगे regarding the schooling तो सबसे पहली बात यह है कि जैसे मैंने बताया कि वाई-साब यहां पर आपको surprise होगा कि यहां पर कोई dress नहीं स्कूल में यहां पर मतलब कुछ भी kind of school हो कोई आपको dress नहीं है जो आपने कपड़े भी पहने रखे हैं मतलब चाहिए आपने रात को जो कपड़े पहने हैं या फिर आप नॉर्मल कपड़े भी पहन के जा सकते हो there is no uniform here another difference भाई सब यहां पर education mandatory है यानि अगर आपका बच्चा 16 साल तक का जब तक नहीं होता आपको उसको पढ़ाना ही पड़ेगा जख मार के you have no reason आप बोलो के भाई है मेरी income कम है या कुछ और reason है तो there is a municipality which will support you for your living hood आपको खाने पेने की दिक्कत है उसमें आपको support करेंगे लेकिन education में there is no compromise at all भाई सब वो आपको education देनी देनी पड़ेगी 16 साल तक है तिल 16 years education is mandatory उसके बाद आप ना पढ़ना चाहो तो आलग बात है जॉब करना चाहो तो उसके बाद आप डारेक्ट जॉब कर सकते हो और एक बात और है कि यहां पे जो जैसे लोग है वो जनरल कौन से स्कूल में पढ़ाते हैं यहां पर कौन से स्कूल के टाइप होते हैं basically तो of course जैसे की सब जग होता है यहां पर स्कूल के टाइप भी दो हैं एक है government एक है private school government basically मैं बोलूँगा जो डच स्कूल है basically डच स्कूल है mostly है वो डच स्कूल ही है जो भी लोकल से हैं यहां पर जो पी काफे टाइम से रहे न वो अपने बच्चे को प्रफर करते हैं यह भाई यह डच स्कूल में बेज़ें ताकि उनको education का कोई problem ना हो और बाकी जो अपने colleagues तो नहीं कहूंगा बाकी जो अपने schoolmates उनके साथ या फिर society के साथ जल्दी से integrate कर पाए language जल्दी से सीख पाए जिरू सही बच्चे को उस डच स्कूल में बेज़े हो तो फिर तो language के कोई problem नहीं होती है लेकिन अगर आप आए हो बहार से expert हो और आप यहां पर आके रहने लगे for few years और आप चाते हो डच स्कूल में अपने बच्चे को बढ़ाना तो basically यहां पर concept है ताल स्कूल का basically आपके बच्चे को डच आने चाहिए अगर आप डच स्कूल में पढ़ाना चाते हो तो उस case में क्या करते हो एक साल के लिए बच्चे को एक स्कूल में डाल लेते हैं जहां के जहां पर उसको language पर focus किया जाता कि पहले डच तो इसको सीखने आ जाए उसके बाद फिर इसको डच स्कूल में पढ़ाएंगे यह तो बात होगी government school की public schools की इसके अलावा भी यहां पर school होते है basically जो कि यह private school है private school में भी अब दो kind of category देख यह बता रहा हूं को 15-16,000 से लेकि 20-25,000 तक उसकी एक साल की यूरो फीज है यानि आपको दो से धाई हजार यूरो पर मंत देने पड़ेंगे पर किड तो रेली बहुत बहुत difficult हो जाएगा किसी के लिए पढ़ाना लेकिन हां कुछ लोग ऐसा है जो फिर भी पढ़ाना च उसकी फीज रफली आती है साड़े चार से साड़े पांच या शेहजार मतलब रफली 500-600 यूरो पर मत के साब से उसमें आपको AICS वगरा की टाइप के स्कूल कवर होते हैं लेकिन कोई फीज नहीं है और क्वालिटी ओफ एजूकेशन में absolutely no compromise कुछ मतलब डिफरेंस नहीं बाते हैं उसके पर यानि बेसे स्कूल में आपको मतलब कुछ बहुत बेसिक ऐलिमेट से कही जाते हैं जो कि बहुत अच्छा भी है आप अपना खाना कैसे खुद खाते हो अपना अपना जो कोट है जैकिट है कैसे हैंक करते हो यूशुड वियर ओन शूज उनको आप प्रॉपर रखो तो बच्चों को शुरू के जो ग्रूप ग्रूप से उनमें कुछ बाते से कह जाते हैं और भाई साब क्योंकि यहां प माइट भी ग्रूप फाई शिक्स के आसपस वहां पर भाई सब एक सैचलिंग का टेस्ट होता है मतलब बाइकिंग का टेस्ट होता है बच्चों का उसके बीच में थोड़े से सिग्नल स लगाए जाते हैं ताकि आपको सैक्लिंग आ सगे बच्चों को पास में स्कूल से जा थो है तो यहां पर सुमिंग का टेपलों होता है तो जो बच्चों के लिए जो यहां पर पड़ रहे हैं उनके लिए मंटेटरे है भाई साब कि आपका बेसी स्कूल में ही आपको समझ में आयोगा कि डच्च कूलिंग सिस्टम कैसे काम करता है तो यह था आज का वीडियो ह तो यह था आज का वीडियो मिलते हैं जल्दी किसे नहीं वीडियो में तिल देन टेक केर बाबाए